तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BA Economics और BSc Economics के बीच आपसे मैं एक Course Comparison आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। और अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपसे मैं BA Economics course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीए का मतलब होता है बैचलर ऑफ Arts और BA Economics का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल 6 सेमेस्टर होते हैं। तो BA Economics course में आपको काफ़ी कम क्वांटिटेटिव कोर्सेज की जो नॉलेज होती है वो आपको प्रदान की जाती है और इसमें जो ह्यूमैनिटीज़ और जो सोशल साइंस के जो कोर्स हैं वो ज़्यादा आ जाते हैं। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप policy analysis, market research, journalism, public relations etcetera में दोस्तों आप जा सकते हो। अभी आपसे मैं दूसरे कोर्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं जो है दोस्तों BSc Economics का। तो बीएससी का मतलब होता है बैचलर ऑफ साइंस और BSc Economics का जो कोर्स है वो भी एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल 6 सेमेस्टर होते हैं। तो BSc Economics course को काफ़ी ज़्यादा जो स्टूडेंट होते हैं वो करते हैं, जिसमें काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग क्वांटिटेटिव स्किल्स की ज़रूरत पड़ती है। इसमें आप मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स और इकोनोमेट्रिक्स जैसी जो चीज़ें होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली से आप स्टडी करते हो। तो BSc Economics का जो मेन मकसद होता है वो टेक्निकल स्किल्स के ऊपर ज़्यादा होता है, जैसे कि इकोनोमेट्रिक्स और डेटा एनालिसिस। BA Economics के कोर्स वर्क में history, sociology, political science etcetera जो फील्ड्स होती हैं वो आ जाती हैं। और दूसरी तरफ अगर आपसे मैं बात करूं BSc Economics course में, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा डीपली मैथ, कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग की चीज़ें आ जाती हैं। यानी BSc Economics का जो कोर्स है वो कुछ हद तक आप उसमें ज़्यादा बेनिफिट लेते हो, उसमें आप ज़्यादा स्टडी करते हो। तो वैसे जो दोनों कोर्सेज बेस्ट हैं, जो स्टूडेंट है वो अपनी पर्सनल स्किल और इंटरेस्ट के बेस पर किसी भी एक कोर्स को वह सेलेक्ट कर सकता है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी इन दोनों कोर्सेज की आखिर क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो अगर आपसे मैं BA Economics course का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे मैं डिस्कस करूं तो आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आप जो 12th की जो क्लास है वो आप किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो, लेकिन आपको जो 12th की जो क्लास है वो आपको English, mathematics, economics etcetera subjects के साथ आपकी पास होनी चाहिए। और दूसरी तरफ अगर आपसे मैं बात करूं BSc Economics course के बारे में, तो इसके लिए दोस्तों जो साइंस की स्ट्रीम है यानी जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, जो मैथमेटिक्स है, इन सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो इन दोनों कोर्सेज के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BA Economics और BSc Economics के बीच आपसे मैंने एक Course Comparison आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी।
और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।